दोस्तों, यदि आप चाहते हैं पाटलिपुत्रा विश्वविद्यालय से पीजी करना तो आपके लिए काफ़ी बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि पाटलिपुत्रा विश्वविद्यालय द्वारा पीजी में एडमिशन के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू कर दिया है। वैसे सभी कैंडिडेट जिन्होंने स्नातक पास कर लिया है और चाहते हैं पीजी करना तो पाटलिपुत्रा विश्वविद्यालय एक काफ़ी बेस्ट यूनिवर्सिटी है, क्योंकि ये काफ़ी रेगुलर समय पर ही आपकी डिग्री को उपलब्ध कराती है, आपको डिले नहीं करेगी। यहाँ पर समझिए, पीजी अगर आप चाहते हैं एमए, एमएससी, एमकॉम करना, फिर भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, या कोई बच्चे अगर आप चाहते हैं एमबीए, एमसीए, एमसीए, बीटेक जैसे कार्यक्रम को भी आप कर सकते हैं, कोर्स को भी कर सकते हैं, इनके लिए भी आवेदन प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। तो इससे जुड़ी पूरी जानकारी आपको कैसे मिलेगी, कैसे आपको अप्लाई करना है, जिसकी पूरी स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस अभी हम बताने जा रहे हैं। इस वीडियो को आप पूरा ध्यानपूर्वक देखिएगा ताकि आपको फॉर्म भरने में किसी भी प्रकार की समस्या या किसी भी प्रकार की मिस्टेक ना हो। इस वीडियो को आप लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। वैसे तमाम आप अपने दोस्तों तक जो चाहते हैं आपके साथ पीजी करना, वो भी इस वीडियो को देखकर अप्लाई कर पाएंगे। अगर आपके पास मोबाइल है या आपके पास लैपटॉप है, उसे पहले ओपन करिए और कोई भी ब्राउजर ओपन कर लीजिए। गूगल में आपको टाइप करना है Online Update STM. जैसे ही इतना लिखते हैं फर्स्ट Website मिलेगा जिसको आपको ओपन करना है और यहाँ पर देखेंगे नीचे आएंगे तो यूनिवर्सिटी अपडेट का एक सेक्शन मिलेगा जिसमें मिलेगा ppu pg admission. अगर यहाँ ना मिले तो यहाँ पर एक सर्च बॉक्स भी मिलता है, सिर्फ इसमें लिख दीजिएगा ppu pg लिखकर आपको सिर्फ सर्च कर देना है। इतना लिखकर सर्च करेंगे ये आर्टिकल आपके सामने आ जाएगा pg admission के लिए, जिस पर क्लिक करके आप पूरी जानकारी को पहले समझ लीजिए कि pg admission कब से कब तक आपकी होगी। जैसे आपकी आवेदन आज से स्टार्ट हुई है, पंद्रह जुलाई तक आपकी चलेगी। साथ ही साथ प्रथम मेरिट लिस्ट सत्रह जुलाई को ही जारी कर दी जाएगी। मतलब देख रहे हैं ना कितना फास्ट आपकी काम हो रही है। तो इसमें आपको अच्छी है कि कहीं भी आपको डिले नहीं होगी, एकदम दो सालों में डिग्री आपके पास रहेगी। और पूरी जो मेरिट लिस्ट आएगी तो उसके बाद आपकी नामांकन कब से कब तक होगी, इसके लिए नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर कर या यहाँ पर पूरी हमने शेड्यूल आपको बताया है कि कब क्या आपकी होने वाली है, जिसको एक बार देख लीजिएगा। देखिए आपके पास क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए इसको करने के लिए, तो देखिए एम ए एम एस सी अगर आप एम कॉम करते हैं तो स्नातक में आपकी जो आ, कम से कम नंबर है स्नातक में पचपन प्रतिशत होगी। साथ ही साथ जो सब्सिडी वाले पेपर है उसमें स्नातक में आपकी पैंतालीस प्रतिशत होनी चाहिए, सब्सिडी वाले पेपर में आपकी जो अंक होगी वो पचपन प्रतिशत होगी। एमबीए के लिए आपकी क्या होनी चाहिए, एमसीए के लिए क्या होगी, ये पूरी जानकारी आपको एक बार मिल जाएगी, जिसको आप एक बार देखकर आप अप्लाई कर लीजिएगा और सारी डिटेल आपको मिल जाएगी, डॉक्यूमेंट क्या क्या लगने वाली है। यहाँ पर इंपॉर्टेंट लिंक का सेक्शन मिलता है, जहाँ पर अप्लाई का लिंक मिलता है, जिसके सामने क्लिक करना है। अब आपको देखना है कि आपके कौन से कोर्स करना है। आपकी जो भी स्नातक की डिग्री होगी उस बेस पर ही ये कार्यक्रम आप कर सकते हैं।
जैसे अगर मान लीजिए आपको M A, M S C, M com करना तो आप B A, B S C, B com वाले कैंडिडेट होंगे तो ये कर सकते हैं। आप जब इस पर क्लिक करते हैं, देखिए अगर आप M B A, M C A भी करेंगे, फॉर्म भरने की प्रक्रिया सेम है, प्रोसेस को समझकर आप भी अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले कंटिन्यू टू फॉर्म वाले विकल्प पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर देखिए ग्रेजुएशन की डिटेल पूछी जाती है। सबसे पहले ग्रेजुएशन की जो डिग्री है आपने किस राज्य से प्राप्त किया था उसकी जानकारी देंगे। साथ ही साथ जो भी यूनिवर्सिटी से आपने पढ़ाई किया था ग्रेजुएशन, उसका नाम आपको यहाँ पर मिलता है, आप उस यूनिवर्सिटी को सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद किस साल आपने स्नातक पास आउट किया है उसकी जानकारी आप यहाँ पर बताएंगे। आपका रोल कोड क्या था वो आप यहाँ पर बताएंगे और रोल नंबर क्या था उसकी जानकारी आप यहाँ पर देंगे। अब यहाँ पर स्नातक का जो भी आपका रोल नंबर होगा उसको डालेंगे। रोल नंबर को दोबारा डालना है, इस कैप्चा कोड को फिल करना है, I agree करना है और एक ऑप्शन मिलता है प्रोसीड टू फॉर्म का, जिस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर जो जानकारी आपने फिल किया है उसकी पुष्टि आपको करनी है, वेरीफाई करेंगे और यस प्रोसीड टू फॉर्म पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर देखेंगे अब आपको यहाँ से आवेदन फॉर्म भरना होता है। सबसे पहले आपका जो भी नाम होगा आप अपने मार्कशीट को सामने रखें, टेंथ, ट्वेल्थ या ग्रेजुएशन का, उसके बेस पे ही फॉर्म को फिल करें। आप अपना फुल नेम यहाँ पर मेंशन करेंगे, पिताजी का जो नाम होगा फिल करेंगे, माताजी का नाम जो होगा इस बॉक्स में फिल करेंगे। डेट ऑफ बर्थ के लिए कैलेंडर मिलता है, पहले ईयर को चुनिएगा, जो मंथ होगा और जो डेट होगा उसको चयन करेंगे। आपकी जो भी जेंडर होगी, मेल है या फीमेल है, उसकी जानकारी देंगे। आपकी जो रिलीजन होगी, किस धर्म से आप बिलोंग करते हैं उसकी जानकारी देंगे। आपकी जो कैटेगरी होगी बताएंगे किस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं, सब कैटेगरी आपको बतानी है, इसमें से जो भी आप पे एप्लीकेबल है, नहीं है तो आप नॉट एप्लीकेबल पे भी क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर अगर आप अल्पसंख्यक है तो यस करें, अन्यथा नो वाले विकल्प पर ही क्लिक रहने दें। नीचे आना है, डोमिसाइल राज्य पूछी जाती है, कहने का मतलब है आप जिस राज्य के निवासी है उसको आप यहाँ से चयन करेंगे और डोमिसाइल सर्टिफिकेट नंबर आपको बतानी है, जो आपके सर्टिफिकेट पे ऊपर पर प्रमाण पत्र संख्या होगा उस नंबर को आपको यहाँ पर पुष्टि करनी है। यहाँ पर बताना है कि आपके पास आधार कार्ड है तो यहाँ पर एस करेंगे और नहीं है तो नो करेंगे। आधार कार्ड होगा ही तो आप यहाँ पर अपना आधार नंबर को फिल करेंगे, नहीं है उनके लिए आपको आधार इनरोलमेंट जो करवाया होंगे उसका संख्या आपको बतानी है। नीचे आना है, कॉन्टैक्ट डिटेल है, जिसमें सबसे पहले आपका जो भी परमानेंट एड्रेस होगा उसको बताना है, जिसमें आपकी राज्य जो होगा, जो भी आपकी जिला होगी उसको चयन करेंगे। उसके अलावा यहाँ पर एड्रेस लिखना है, एड्रेस में ध्यान रखना है कि इस प्रकार लिखेंगे। विलेज आपका जो होगा उसको आपको इस प्रकार मेंशन करना है, फिर कॉमा लगाना है, पीओ करके पोस्ट ऑफिस जो होगा उसको आप मेंशन करेंगे, फिर ये कॉमा लगाएंगे, पीएस करके पुलिस स्टेशन को मेंशन करना है। इस प्रकार अपना फुल एड्रेस मेंशन करेंगे। आपकी जो भी पिन कोड होगी पिन कोड को डालेंगे, अपना मोबाइल नंबर डालना है, मोबाइल नंबर दोबारा डालना है, ईमेल आईडी डालेंगे, ईमेल आईडी को दोबारा डालना है। अगर आपका परमानेंट करस्पॉन्डेंस सेम है तो यहाँ पर टिक करेंगे, दोनों फिल होगा। अगर अलग अलग है तो आप अलग अलग ये जानकारी को फिल कर देंगे। नीचे आना है, एजुकेशनल डिटेल है, जिसमें सबसे पहले टेंथ की डिटेल पूछी जाती है। टेंथ आपने किस साल पास आउट किया है वो पासिंग ईयर को बताएंगे। साथ ही साथ किस बोर्ड से आपने दसवीं की पढ़ाई किया है उस बोर्ड को यहाँ से चयन करेंगे। आपका जो भी रोल कोड होगा रोल कोड को इस बॉक्स में, रोल नंबर को इस बॉक्स में डालेंगे और मैक्सिमम मार्क्स आपको बतानी है तो यहाँ पर 500 का ही एग्जाम हुआ होगा, उसमें आपको कितने नंबर मिले हैं उसकी जानकारी यहाँ पर आप ऑप्टेन वाले में बताएंगे। उसी अनुसार इंटरमीडिएट की जानकारी देंगे, किस वर्ष आपने इंटरमीडिएट को उत्तीर्ण किया है और साथ ही साथ इंटरमीडिएट किस बोर्ड से पास आउट किया है। उसके बाद यहाँ पर आपका रोल कोड क्या था, रोल नंबर क्या था और कितना नंबर आपको उसमें मिला है और कुल कितने का एग्जाम हुआ था वो जानकारी आप यहाँ पर देंगे। पूछा जाता है यदि आपने इंटरमीडिएट में गणित की पढ़ाई किया था तो उस केस में आप यस करेंगे, गणित नहीं पढ़ा था तो आप नो वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। नीचे आना है, ग्रेजुएशन की डिटेल पूछी जाती है, स्नातक किस वर्ष पास आउट किया वो शुरू में ही आपने फिल किया होगा, वो जानकारी यहाँ पर ऑटोमेटिक फिल रहेगा। नीचे आपको आना है, सबसे पहले पूछी जाती है कि ग्रेजुएशन में आपकी जो है मेन सब्जेक्ट, मेजर का मतलब है कि जो आपकी ऑनर्स होती है उससे मेजर सब्जेक्ट के रूप में जाना जाता है, वो कौन सा था उसको आप यहाँ पर चयन करेंगे। उसके बाद यहाँ पर बताना है कि जो अन्य आपकी जो पेपर रही थी वो यहाँ पर देखिए, जैसे आपकी सब्जेक्ट वन में आपके हिस्ट्री का ही ऑप्शन मिलेगा, आपकी जो सब्जेक्ट टू था, इसके अलावा आपका जो ऑनर्स में जो भी पेपर रहा होगा सब्जेक्ट टू में, जैसे आपने सब्सिडी के रूप में कुछ रखा होगा वो आप यहाँ पर बताएंगे कि कौन से पेपर रखे थे, उसकी जानकारी आप यहाँ से चुन लेंगे। फिर आपको क्या करना है, नीचे आना है, यहाँ पर बोला जाता है कि आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर बताएं। उसके बाद बताना है कि कोर्स जो आपने किया था वो किस प्रकार था। जैसे पहले क्या होता था कि part one, part two, part three होता था, लेकिन बहुत सारे बच्चे बाहर से जो पढ़ते थे उस सेमेस्टर वाइज भी किए होंगे। तो आप बताएंगे कि अगर आपका उस प्रकार ईयरली है तो ईयरली चुने, या सेमेस्टर होगा तो सेमेस्टर चुनेंगे। जैसे हमने ईयरली चुना है तो कोर्स का ड्यूरेशन आपको बतानी है कि कितने सालों का कोर्स था, ये साल है, एक साल, दो साल, तीन साल, पाँच साल, ये आपको बताना होगा। अगर यही आप सेमेस्टर चुनते हैं तो यहाँ पर देखिए सेमेस्टर वाइज आपका आ जाता है कि कितने सेमेस्टर का आपका कोर्स था वो आप यहाँ पर बताएंगे। तो इसका आपको ध्यान रखना है, जब भी आप इसको चुनते हैं तो गड़बड़ी आपको नहीं करनी है। अब यहाँ पर बताना है कि आपको कितने नंबर उसमें प्राप्त हुए हैं उसकी जानकारी आप यहाँ पर बताएंगे और कुल जो है कितने। अब यहाँ पर पूछी जाती है कि कितने नंबर का आपका एग्जाम हुआ था उसकी जानकारी देंगे और उसमें आपको कितने नंबर प्राप्त हुए हैं उसकी जानकारी आप यहाँ पर बताएंगे। अब यहाँ पर बोला जाता है कि क्या आपने स्नातक उपरांत पीपीयू से बीएड किया है, तो अगर किया होगा तो यस करें, अन्यथा नो पे क्लिक करें। उसके बाद आपको एक फ़ोटो अपलोड करना है जो बीस के बी का होगा और सिग्नेचर अपलोड करना है जो आपको बीस के बी से कम होगा जिसको अपलोड करेंगे। यहाँ पर आपको I agree करना है, कैप्चा कोड डालना है, सेव एप्लीकेशन पर क्लिक करना है। इस प्रकार आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होता है और आपका जो रजिस्ट्रेशन आईडी है, जो लॉगिन आईडी होगा और पासवर्ड होगा आपके नंबर पर भेज दिया जाएगा। ध्यान रखिएगा, आप सभी कैंडिडेट इस लॉगिन आईडी पासवर्ड को संभाल कर रखिएगा, क्योंकि आगे आपका जब मेरिट लिस्ट आएगी इसके मदद से ही आपकी मेरिट लिस्ट डाउनलोड होगी। उस समय स्टूडेंट कमेंट करते हैं सर हमारे पास नहीं है, कैसे डाउनलोड करें बताइए। तो उस समय परेशान नहीं के बचना है तो अभी आप संभाल कर रखिए। Click here to log in वाले विकल्प पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद देखेंगे इस प्रकार का डैशबोर्ड आएगा, जहां पर सबसे पहला काम करना है अपने प्रोफाइल को अपडेट करना है। प्रोफाइल अपडेट वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर जो जानकारी आपने फिल किया होगा वो जानकारी देखने को मिलेगा। इनमें कुछ अपडेट करना है तो इसको आप यहाँ से क्या कर सकते हो, अपडेट करेंगे, अन्यथा update profile proceed to photo signature वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर रिडायरेक्ट करेगा, जो भी आपका फोटो सिग्नेचर होगा देखने को मिलेगा। अब आपका जो भी हाई स्कूल का मार्कशीट होगा उसको अपलोड करना है और आपकी ग्रेजुएशन का फाइनल ईयर का जो मार्कशीट होगा उसको यहाँ पर अपलोड करना है। आपके पास माइग्रेशन सर्टिफिकेट होगा तो उसको अपलोड करना है, माइग्रेशन सर्टिफिकेट नंबर बताना है और साथ ही साथ वो सर्टिफिकेट आपकी कब इशू हुई है वो यहाँ से ईयर, मंथ और डेट को अपने अनुसार चयन करेंगे। फिर कैटेगरी सर्टिफिकेट अगर आप पे लागू होता है तो इसको अपलोड करेंगे और आप ई डब्ल्यू एस से आते हैं, आप पे लागू होता है तो इसको अपलोड करना है और एक ऑप्शन मिलता है अपलोड फाइल एंड कंटिन्यू का, जिस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर ग्रेजुएशन की डिटेल आती है, जैसे ग्रेजुएशन सब्जेक्ट में जैसे आपने जो ऑनर्स चुना होगा तो ऑनर्स में आपको कितने नंबर प्राप्त हुए हैं यहाँ पर बताएंगे कि मैक्सिमम कितने अंकों का एग्जाम हुआ था और उसमें आपको ऑब्टेन मार्क्स कितना आया है वो जानकारी आप यहाँ पर डालेंगे। उसके बेस पर ही आपको पीजी में जो भी कोर्स मिलने वाली है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा कि आप जो है इस कोर्स के लिए एलिजिबल है, आप इसके अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद एक ऑप्शन मिलता है सेव एंड कंटिन्यू का, जिस पर क्लिक करना है, ओके वाले विकल्प पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर बतानी है कि किस ज़िले के कॉलेज में आप दाखिला लेना चाहते हैं, आप उसको चुनेंगे और यहाँ से कॉलेज आप बताएंगे कि किस कॉलेज में आप चाहते हैं दाखिला लेना, उस कॉलेज को यहाँ पर डालना है और एक ऑप्शन यहाँ पर मिलता है ऐड का, जिस पर आपको क्लिक करना है। तो इस प्रकार क्या करना है, आपको कम से कम जो है 10 कॉलेज आप डाल दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है। उसके बाद फॉर्म का जो प्रीव्यू है आपके सामने खुलकर आता है, जिसमें आपको पूरी जानकारी देख लेनी है और एक ऑप्शन ऊपर में ही मिलता है प्रोसीड फॉर पेमेंट, जिस पर आपको क्लिक करना है। अब इसके लिए जो पेमेंट आपको लगता है, जैसे एस सी एस टी के लिए 300 है, बाकी आप किन्हीं अदर कैटेगरी से तो आपको चार सौ रुपये पेमेंट करना होगा। इसके लिए पासवर्ड डालना होगा। पासवर्ड आप कहेंगे क्या डालें, तो आपके नंबर पर एक आईडी पासवर्ड भेजा गया होगा, उसमें जो पासवर्ड होगा उसको डालेंगे और एक option proceed to payment gateway का मिलता है, जिस पर क्लिक करना है। अब आपको पेमेंट करने का कई सारे ऑप्शन हैं, आप जिस भी माध्यम से पेमेंट करना चाहते हैं, debit card, credit card, net banking, UPI, आप उसको सेलेक्ट करेंगे। कार्ड के detail, month, year, CVV number, card किन के नाम से उनका नाम डालेंगे और यहाँ पर आपको मिलता है पे नाउ का, जिस पर क्लिक करना है। पेमेंट पूरा होने के बाद इसका जो प्रिंट है अपने पास निकालकर आपको रख लेनी है। उसके बाद आपका जो प्रथम चयन सूची है, आपके जो भी अंक डाले होंगे उस अंक के आधार पर तैयार किया जाएगा, जो कि 17 जुलाई को जारी कर दी जाएगी। जिन कैंडिडेट को इसमें नाम आएगा उन सभी को मेधा सूची के अनुसार जो है आपको नामांकन 24 जुलाई तक होगी।
आपको नामांकन करवानी होगी। अब इसकी जानकारी जब भी आपकी मेरिट लिस्ट आएगी तो इसी Website पर आपको लिंक उपलब्ध करा दी जाएगी, जहां से आप क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं, या आप टेलीग्राम से यहां से क्लिक करके जुड़ जाए, जहां पर टेलीग्राम पे भी हम आपको अपडेट कर देंगे कि आपका मेरिट लिस्ट आ चुका है, आप सभी अपना मेरिट लिस्ट को चेक कर ले। तो सारी अपडेट पाने के लिए टेलीग्राम से जुड़ना आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि हर अपडेट यहीं पर हम शेयर करते हैं। फिर भी अगर आपको पीजी दाखिला को लेकर कोई डाउट कन्फ्यूजन है आप कमेंट कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।